हेलो गाइस, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है DHASMANA ENGLISH CLASSES में। दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको बताने जा रहा हूँ पास्ट continuous टेंस के passive voice के सेंटेंसेस के बारे में। ज़्यादातर मैंने एक बात नोटिस की है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं वो पास्ट continuous टेंस और पास्ट continuous टेंस के जो passive voice के सेंटेंसेस होते हैं वो दोनों को एक ही समझ लेते हैं। अगर आप भी ऐसा ही करते हैं, अगर आपको भी दोनों टेंसेस में डिफरेंस नहीं पता है तो आप इस वीडियो लेक्चर को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिए। अगर आपको पास्ट continuous टेंस नहीं आता है तो मैंने इस पर एक सेपरेट वीडियो लेक्चर तैयार किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप उस वीडियो लेक्चर को ज़रूर देखिएगा, तभी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाएगा, तभी आप समझ पाएंगे कि पास्ट continuous टेंस और पास्ट continuous टेंस के passive voice में दोनों में बेसिक डिफरेंस होता क्या है और इस तरह के सेंटेंसेस की इंग्लिश किस तरह से बनाई जाती है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं हम इनको पहचानेंगे कैसे। तो देखिए दोस्तों, इस तरह के जो सेंटेंस हैं उनको पहचानने के लिए आपको मेरी बात पर ध्यान देना है। देखिए, जब कोई हिंदी का वाक्य हमें दिया हो और उस हिंदी वाक्य की जो मुख्य क्रिया है, ध्यान दीजिएगा, जो हिंदी वाक्य की मुख्य क्रिया होगी, अगर उसके अंत में बड़े आ की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा या ए की मात्रा, यानी कि आ, ई, ए, इन तीनों में से कोई एक मात्रा आई हो और उसके तुरंत बाद जो है जा रहा था, जा रही थी या जा रहे थे, इस तरह के शब्दों का प्रयोग हो तो हम समझ जाएंगे कि ये जो सेंटेंस है ये पास्ट continuous टेंस का passive voice का वाक्य है। दूसरी बात, जो मेन बात है, इस तरह के वाक्यों में सब्जेक्ट नहीं दिया होता है, मतलब जो काम कर रहा होता है वो हमें दिया नहीं होगा, सब्जेक्ट नहीं दिया होगा। और अगर किसी वाक्य में सब्जेक्ट दे भी दिया तो उस वाक्य में सब्जेक्ट के बाद जो है द्वारा शब्द का यूज जरूर किया गया होगा। देखिए, एक हिंदी का सेंटेंस मैं आपको दूं उदाहरण के लिए, समझिएगा। जैसे मैंने कहा पत्र लिखा जा रहा था, पत्र लिखा जा रहा था। अब इस सेंटेंस में देखिए जो मुख्य क्रिया है वो क्या है, लिखने का काम हो रहा है, तो क्रिया के अंत में बड़े आ की मात्रा आ रही है, लिखा, और फिर तुरंत बाद जा रहा था, तो हम समझ जाते हैं ये पास्ट continuous टेंस का passive voice का वाक्य है। अब दोस्तों काम क्या हो रहा है यहाँ पर, लिखने का, लेकिन लिख कौन रहा है, यानी कि जो सब्जेक्ट है वो हमें दिया हुआ नहीं है, तो हम समझ जाते हैं कि ये पास्ट continuous का passive voice का वाक्य है।
दूसरा वाक्य मैं एक और देता हूँ आपको। देखिए, अगर इस सेंटेंस को ऐसे बोलना हो कि रवि के द्वारा पत्र लिखा जा रहा था। अब हमने फिर से क्रिया देखी, काम क्या हो रहा है, लिखने का, आ की मात्रा आ रही है और उसके बाद जा रहा था आ रहा है, तो हम समझ जाते हैं कि ये जो सेंटेंस है ये पास्ट continuous टेंस के passive voice का वाक्य है। लेकिन इसमें सब्जेक्ट दिया है, तो देखिए मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर सब्जेक्ट दिया होगा तो उसके बाद द्वारा शब्द आया होगा। देखिए आ रहा है ना, राम के द्वारा, यानी कि काम राम के द्वारा किया जा रहा है। अब देखिए अगर पास्ट continuous टेंस के passive voice के सेंटेंसेस अगर पॉजिटिव हैं तो इस तरह के सेंटेंसेस की इंग्लिश बनाने के लिए हमें रूल फॉलो करना होगा। सबसे पहले हमें जो है नाउन या pronoun का यूज़ करना है, उसके बाद हमें वज बीइंग या वर बीइंग जो इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब है इनका यूज़ किया जाएगा, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट का यूज़ किया जाएगा। अगर हिंदी सेंटेंस नेगेटिव है, हिंदी सेंटेंस में नहीं शब्द आया है, तो हमें रूल फॉलो करना होगा, नाउन या pronoun, फिर वज या वर और उसके बाद not being का यूज़ किया जाएगा, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ किया जाएगा, लास्ट में ऑब्जेक्ट का यूज हमें करना है। अब मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ कि वज बीइंग का जो यूज़ किया जाएगा वो सिंगुलर यानी कि एक वचन नाउन या pronoun के साथ यूज़ किया जाएगा, और वर बीइंग का जो यूज़ होगा वो यू के साथ किया जाएगा और प्लूरल नाउन्स या pronoun के साथ इसका यूज़ किया जाएगा। देखिए अब पास्ट continuous टेंस के passive voice के सेंटेंसेस की इंग्लिश कैसे बनाई जाए, अब इसको हम कुछ एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। पहला सेंटेंस है अपराधियों को बचाया जा रहा था। अब इसमें पहले हम पहचानते हैं कैसे मुझे पता चलता है कि ये जो सेंटेंस है ये पास्ट continuous टेंस का passive voice है। तो देखियो मैंने सबसे पहले क्या किया, क्रिया देखी। क्रिया क्या है यहाँ पर, बचाया, यानी कि बचाने का काम हो रहा है और उसके एंड में आ की मात्रा आ रही है और तुरंत बाद जा रहा था आ रहा है, तो हम समझ जाते हैं कि ये जो सेंटेंस है ये पास्ट continuous टेंस का passive voice का वाक्य है। दूसरी बात, इसमें सब्जेक्ट भी नहीं दिया हुआ है, यानी कि बचाने का काम कौन कर रहा है वो नहीं दिया गया है। इस तरह के सेंटेंसेस की इंग्लिश बनाने के लिए दोस्तों हमें पता ही है कि सबसे पहले हमें नाउन या pronoun का यूज़ करना है। लेकिन अगर आपको नाउन या प्रोनाउंस जो हैं वो फाइंड आउट करना नहीं आता है, आपको पता नहीं चल पाता है कि इस तरह के सेंटेंसेस में नाउन या pronoun कौन सा है, तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो लेक्चर तैयार किया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूँगा। आप सबसे पहले उस वीडियो लेक्चर को ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि हम किस तरह से नाउन या pronoun को फाइंड आउट करते हैं।
अब हम इस सेंटेंस में देखते हैं, इसमें जो है नाउन क्या है, अपराधियों, यानी कि इंग्लिश बनेगी द क्रिमिनल्स. अब हमने देखा कि क्रिमिनल्स प्लूरल हैं तो वर बीइंग का यूज़ होगा, फिर उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब यहाँ पर वर्ब क्या है, बचाने का काम हो रहा है और बचाने को कहा जाता है सेव, यानी कि ये फर्स्ट फॉर्म है और इसकी थर्ड फॉर्म होगी सेव्ड। तो इस तरह से हमारे पास सेंटेंस बनता है the criminals were being saved. इसी तरह से हमारे पास नेक्स्ट सेंटेंस है, मुझसे फालतू पैसा नहीं लिया जा रहा था। तो इसमें जो हमारे पास pronoun है वो है आई। आई के साथ वॉज बीइंग का यूज़ होता है, लेकिन ये जो सेंटेंस है ये नेगेटिव है, इसमें नहीं शब्द आया है, तो हमें यूज़ करना है वॉज not being. अब जो हमारे पास क्रिया है, यानी कि यहाँ पर वर्ब क्या है, काम क्या हो रहा है, लेने का काम हो रहा है। लेने को इंग्लिश में कहा जाता है टेक, ये फर्स्ट फॉर्म है और इसकी थर्ड फॉर्म होती है टेकन। तो हमें यहाँ पर थर्ड फॉर्म टेकन का यूज़ करना है। अब क्या नहीं लिया जा रहा है, फालतू पैसा। फालतू पैसे के लिए एक्स्ट्रा मनी। इस तरह से हमारे पास सेंटेंस होता है I was not being taken extra money. Next sentence है, कोरोना के मरीजों को समय पर दवाई नहीं दी जा रही थी। तो अब ये सेंटेंस, इसमें सबसे पहले हमें नाउन या pronoun लिखना है। तो दोस्तों नाउन क्या है, कोरोना के मरीज, ठीक है। तो corona patients were not being, क्योंकि ये भी नेगेटिव है इसीलिए इसमें नॉट का यूज़ होगा। वर का यूज़ क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे पास नाउन्स हैं वो जो हैं वो प्लूरल हैं, ज़्यादा हैं, इसीलिए हमने वर का यूज़ किया। तो वर not being, अब काम क्या हो रहा है, देना, देने को गिव बोलते हैं, थर्ड फॉर्म गिवन होगी। अब भाई क्या नहीं दी जा रही है, मेडिसिन, तो the medicine कब नहीं दी जा रही है, समय पर, तो ऑन टाइम। सेंटेंस बनता है corona patients were not being given the medicine on time. Next sentence है, हमें इस बारे में जानकारी दी जा रही थी। तो सेंटेंस बनता है we were being, काम क्या हो रहा है, जानकारी देना, जानकारी देने को इन्फॉर्म बोलते हैं फर्स्ट फॉर्म, और थर्ड फॉर्म इन्फॉर्म्ड। तो we were being informed about this, about माने बारे में, दिस माने इस बारे में। अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के। आप जानते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस दो प्रकार के होते हैं। पहली तरह के वे सेंटेंसेस जिनका आरंभ जो है क्या से होता है, अर्थात प्रश्न क्या शब्द से पूछा गया होता है और क्या शब्द वाक्य के बिल्कुल आरंभ में आया होता है। और इस प्रकार के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनका जो रिप्लाई होता है वो यस या नो, यानी कि हाँ या ना में दिया जाता है। तो इस तरह के अगर सेंटेंसेस हमारे पास होते हैं इस टेंस के, तो हमें जो है उनकी इंग्लिश बनाने के लिए रूल फॉलो करना होगा। सबसे पहले हमें वज या वर का यूज़ करना है, उसके बाद नाउन या pronoun, फिर अगर हिंदी सेंटेंस नेगेटिव है तो हम नॉट का यूज करेंगे, अदरवाइज़ not का यूज़ नहीं किया जाएगा। इसके बाद बीइंग का यूज़ किया जाएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट का यूज़ किया जाएगा।
इसी तरह से दूसरी तरह के जो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं, उनमें जो है प्रश्न किसी प्रश्नवाचक शब्द से पूछा गया होता है। जैसे कब, कैसे, क्यों, कहाँ, इस तरह के शब्दों से क्वेश्चन पूछा गया होगा। तो इस तरह के सेंटेंसेस की इंग्लिश बनाने के लिए सबसे पहले वही क्वेश्चन वर्ड्स जिनसे प्रश्न पूछा जाता है, उनकी इंग्लिश सबसे पहले लिखी जाती है। उसके बाद वज या वर का यूज़ किया जाएगा, फिर नाउन या pronoun का यूज़ किया जाएगा। अगर हिंदी सेंटेंस नेगेटिव है तो हम नॉट का यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ not का यूज़ नहीं किया जाएगा। फिर बीइंग का यूज़ होगा, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट का यूज़ किया जाएगा। तो इस तरह के सेंटेंसेस की इंग्लिश बनाने के लिए हमें इस रूल को फॉलो करना है। अब देखिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। पहला सेंटेंस है, क्या विद्यालय में अंग्रेजी नहीं पढ़ाई जा रही थी? क्या विद्यालय में अंग्रेजी नहीं पढ़ाई जा रही थी? अब देखिए क्या शुरू में आया तो हमें वज का यूज़ करना है। क्या नहीं पढ़ाया जा रहा था तो इंग्लिश, तो यानी कि हम समझ गए इंग्लिश हमारे पास नाउन है, तो वज इंग्लिश। अब ये सेंटेंस नेगेटिव है, यानी कि इसमें नहीं शब्द आया तो नॉट का यूज़ किया जाएगा, फिर बीइंग का यूज़ होगा, अब फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब यहाँ पर काम क्या हो रहा है, पढ़ाने का, तो पढ़ाने को इंग्लिश में फर्स्ट फॉर्म होती है टीच, थर्ड फॉर्म होती है टॉट, तो टॉट का यूज़ किया जाएगा। भाई कहाँ नहीं पढ़ाई जा रही थी इंग्लिश, तो हमारे पास उत्तर निकलता है स्कूल में, तो ये हमारे पास ऑब्जेक्ट है, तो इन द स्कूल. तो सेंटेंस बनता है was English not being taught in the school. इसी तरह से नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या उसे परेशान किया जा रहा था? तो देखिएगा क्या शुरू में आया है, तो जो है वज का यूज़ किया जाएगा क्योंकि हमारे पास pronoun जो है वो सिंगुलर है, तो pronoun क्या है यहाँ पर, ही। तो फिर सेंटेंस हुआ वज ही, फिर बीइंग का यूज़ किया जाएगा, तो बीइंग का यूज़ करते हैं हम। फिर इसके बाद जो वर्ब है, मुख्य क्रिया है, क्रिया है परेशान करना, तो परेशान करने को हैरेस और उसकी थर्ड फॉर्म होती है हैरेस्ड, तो हैरेस्ड का यूज़ किया जाएगा। तो सेंटेंस हुआ वज ही बीइंग हैरेस्ड। इसी तरह से नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या इस मुद्दे पर मीटिंग में बहस की जा रही थी? क्या इस मुद्दे पर मीटिंग में बहस की जा रही थी? तो वज का यूज़ सबसे आगे किया जाएगा क्योंकि नाउन सिंगुलर है। तो वज दिस इश्यू, अब यहाँ पर जो नाउन है वो क्या है, यह मुद्दा, तो वज दिस इश्यू, फिर बीइंग का यूज़ किया जाएगा। बहस करने को इंग्लिश में कहा जाता है डिस्कस, इसकी थर्ड फॉर्म होगी डिस्कस्ड। और फिर लास्ट में ऑब्जेक्ट का यूज़ किया जाएगा, ऑब्जेक्ट है मीटिंग में, तो इन द मीटिंग. तो सेंटेंस हुआ Was this issue being discussed in the meeting. Next sentence हमारे पास है, क्या उन्हें धमकी दी जा रही थी। तो अगर इस सेंटेंस में देखते हैं तो हमारे पास pronoun क्या है, उन्हें। उन्हें को इंग्लिश में बोलते हैं दे, यानी कि ये प्लूरल pronoun है। तो दे के साथ हमें पता है दोस्तों कि वर का यूज़ होता है, इसीलिए हम, हमें जो है शुरू में वर का यूज़ कर रहे हैं। तो वर दे बीइंग, अब काम क्या हो रहा है, धमकी देना। तो धमकी देने को कहा जाता है, इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है थ्रेटेन और थर्ड फॉर्म होगी थ्रेटेंड। तो अब सेंटेंस बनता है वर दे बीइंग थ्रेटेंड। अब हम एग्जाम्पल्स लेते हैं कुछ ऐसे सेंटेंसेस का जिनमें किसी क्वेश्चन वर्ड से अर्थात प्रश्नवाचक शब्द से जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पहला हमारा सेंटेंस है, अपराधियों को क्यों बचाया जा रहा था। देखिएगा इसमें क्यों शब्द से प्रश्न पूछा गया है तो क्यों की इंग्लिश लिखी जाएगी। अब फिर हम देखते हैं कि इसमें जो नाउन है वो प्लूरल है, यानी कि अपराधी जो हैं वो प्लूरल हैं, इसीलिए इसमें वर का यूज़ किया जाएगा। तो वाई वर, फिर इसके बाद जो हमारे पास नाउन है, नाउन है क्रिमिनल्स, फिर बीइंग का यूज़ किया जाएगा। लास्ट में जो क्रिया है, क्रिया क्या है यहाँ पर, बचाना। बचाने की फर्स्ट फॉर्म होती है सेव और थर्ड फॉर्म होती है सेव्ड। तो इस तरह से सेंटेंस बनता है why were criminals being saved. Next sentence हमारे पास है, आपको वहाँ क्या सिखाया जा रहा था। आपको वहाँ क्या सिखाया जा रहा था। तो यहाँ पर क्या शब्द से प्रश्न पूछा गया है, इसीलिए व्हाट को सबसे पहले लिखा जाएगा। अब देखिए दोस्तों, हमें पता है कि यहाँ पर pronoun you है, तो यू के साथ जो है वर का यूज़ होता है, तो इसीलिए व्हाट के बाद वर का यूज़ होगा। फिर pronoun you का यूज़ किया जाएगा, बीइंग का यूज़ किया जाएगा। फिर यहाँ पर जो वर्ब है, क्रिया है, काम क्या हो रहा है, सिखाने का। सिखाने की फर्स्ट फॉर्म होती है टीच और थर्ड फॉर्म होगी टॉट, तो टॉट का प्रयोग किया जाएगा। फिर कहाँ सिखाया जा रहा था, वहाँ। वहाँ के लिए क्या कहा जाता है, देयर। तो इस तरह से पूरा सेंटेंस बनता है what were you being taught there. इसी तरह से नेक्स्ट सेंटेंस है, हड़ताल वापस क्यों ली जा रही थी। अब देखिएगा यहाँ पर हमें जो प्रश्न पूछा गया है वो क्यों शब्द से पूछा गया है, क्योंकि इंग्लिश सबसे पहले लिखी जाएगी वाई, उसके बाद वॉच। अब यहाँ पर हमारे पास जो है नाउन क्या है, हड़ताल। तो हड़ताल के लिए क्या बोलेंगे, स्ट्राइक। तो why was the strike being, अब काम क्या हो रहा है, वापस लेने का। तो वापस लेने को बोलते हैं कॉल ऑफ, ये फर्स्ट फॉर्म है। थर्ड फॉर्म होगी कॉल्ड ऑफ। इस तरह से सेंटेंस बनेगा why was the strike being called off.
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको आज का वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि पास्ट कॉन्टीन्यूअस और पास्ट कॉन्टीन्यूअस टेंस के जो passive voice के सेंटेंसेस हैं इनमें क्या डिफरेंस होता है। इस तरह के सेंटेंसेस की आप अपने घर पे प्रैक्टिस कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस तरह के सेंटेंसेस के बारे में डिस्कस कीजिए। लेकिन ये सब तभी हो पाएगा अगर आप अपने घर पर प्रैक्टिस करेंगे, अपने दोस्तों के साथ डिस्कस करेंगे। इसीलिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।